नमस्कार, स्वादिष्ट थाली अपनी नई रेसिपी के साथ तैयार है। आज की रेसिपी है आलू बैंगन की सरसों वाली सब्जी। सबसे पहले इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। चलिए अब बनाते हैं आलू बैंगन की सरसों वाली सब्जी। ये सब्जी हम प्रेशर कुकर में बनाएंगे क्योंकि हमने कच्चे आलू का इस्तेमाल किया है जिसे पकने में समय लगेगा, पर आप चाहें तो इसे पैन में भी बना सकते हैं। प्रेशर कुकर में बनाने पर समय और गैस दोनों की ही बचत होगी। ये हमने प्रेशर कुकर में एक बड़े चम्मच सरसों का तेल गर्म कर लिया है। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक चुटकी हींग डालेंगे, फिर आधा छोटा चम्मच मेथी दाना डालेंगे। हींग और मेथी जब चटकने लगे तब एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट डालेंगे। अब इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। उसके बाद दो मध्यम आकार के छोटे छोटे टुकड़ों में कटे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर को मुलायम होने तक भूनेंगे। अब इसमें एक छोटे चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। उसके बाद एक छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक छोटे चम्मच सूखा धनिया पाउडर डालेंगे। अब आधा छोटे चम्मच काली मिर्च पाउडर डालें और दो छोटे चम्मच पीला सरसों पाउडर डालें। अब आप अपनी स्वाद के अनुसार नमक डालें और सभी सामग्री को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। सभी सामग्री को मिक्स करके एक से डेढ़ मिनट तक भूनें। अब इसमें आधा कटोरी हरी मटर डालें। मटर यदि फ्रेश अवेलेबल ना हो तो आप फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो बिना मटर के भी सिर्फ आलू बैंगन की भी सब्जी बना सकते हैं। मसाले में मटर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें दो मध्यम आकार के छोटे छोटे टुकड़ों में कटे हुए आलू डालें। आलू को भी अच्छी तरह से मसालों में मिक्स कर लें और उसके बाद दो सौ ग्राम छोटे छोटे टुकड़ों में कटे हुए बैगन डालें। बैगन यदि लंबे आकार वाला मिले तो आप वही यूज़ करें, अदरवाइज़ गोल बैगन का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सभी सामग्री को अच्छी तरह से मिक्स करके एक से डेढ़ मिनट तक भूनें। अब इसमें दो छोटे कप पानी डालें। सभी सामग्री अच्छी तरह से मिक्स करके प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा दें।
प्रेशर कुकर का एक विसल हो जाने पर आंच धीमी कर देंगे और धीमी आंच पर एक विसल होने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब तीन से चार कली सूखी खटाई को एक बड़े चम्मच पानी में भिगो कर रख देंगे, जिसका इस्तेमाल हम सब्जी में बाद में करेंगे। प्रेशर कुकर थोड़ा ठंडा होने के बाद उसका ढक्कन खोलेंगे और फिर आहिस्ता से उसे चलाएंगे, जिससे कि सब्जियां टूटकर ग्रेवी में मिक्स न हो। अब भीगी हुई सूखी आम की कली को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और उसे सब्जी में मिक्स कर देंगे। यदि कली वाली खटाई उपलब्ध न हो तो उसकी जगह आप सूखा अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सब्जी में यदि सूखा अमचूर पाउडर डालते हैं तो उसकी मात्रा एक छोटे चम्मच रहेगी। तो लीजिए, ये हमारी आलू बैगन की सरसों वाली सब्जी बिल्कुल तैयार हो गई है। आप इसे गरम-गरम चावल या रोटी के साथ परोस सकते हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। नई रेसिपी जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। यह रेसिपी कैसी लगी और अपना सब्जी बनाने का एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में डालें। धन्यवाद। जल्दी मिलेंगे अपनी नई रेसिपी के साथ।